अल्मोड़ा सांसद और पूर्व केंद्रीय राज्य मंत्री अजय टम्टा इन दिनों संसदीय क्षेत्र के दौरे पर हैं। अल्मोड़ा पहुँचे सांसद ने कोरोना काल में तमाम विकास कार्य प्रभावित होने की बात कही। टम्टा ने कहा कि कोरोना के बीच उत्तराखंड में रेलवे विस्तार समेत उनके संसदीय क्षेत्र में नेपाल बिहार के मजदूरों के पलायन से ऑल वेदर रोड, प्रधानमंत्री सड़क योजना सहित तमाम विकास कार्य प्रभावित हुए हैं। वहीं सांसद टम्टा ने बताया कि कोरोना के कारण यूपी, बिहार और नेपाल के टेक्निकल और अन्य लेबरों की भारी कमी होने के कारण विकास कार्यों में परेशानी हो रही है, जिसको लेकर भारत नेपाल बॉर्डर में कारोबारियों और व्यवसायियों को लेन देन की भारी परेशानी हो रही है। टम्टा ने कहा कि डीएम चंपावत से मिली जानकारी के मुताबिक नेपाल में लेन देन सेंटर बनाया गया था, लेकिन कंचनपुर और नेपाल बॉर्डर में कोरोना बुरी तरह फैला है। इससे व्यापारियों का लेन देन प्रभावित हो रहा है। डीएम चंपावत से बातचीत के बाद टम्टा ने कहा कि कारोबारियों को लेन देन के बाद चौदह दिन क्वारंटीन रहें तो उन्हें नेपाल स्थित लेन देन सेंटर जाने की परमिशन दी जाएगी।
उत्तराखंड राज्य के अंदर भी माननीय प्रधानमंत्री जी के मार्गदर्शन से चाहे रेलवे का विस्तार हो, ऋषिकेश से कर्णप्रयाग का, और ऑल वेदर रोड जो चार धाम को चल रही है और मेरे लोकसभा क्षेत्र में भी टनकपुर से लेकर पिथौरागढ़ लिपुलेख तक चल रही है। ऐसे रोड के काम भी साथ में प्रधानमंत्री सड़क योजना के काम, कुछ पीडब्ल्यूडी से संबंधित काम, कुछ हमारे सिंचाई के, मतलब जितने भी विकास कार्य हैं वास्तव में वो प्रभावित हुए हैं। उनका काम समय से नहीं होने के कारण से उसके पीछे कारण यही है कि हमारे पास कुछ टेक्निकल लेबर होते हैं, वो स्किल लेकर वो लेबर होते हैं, वो नहीं है। कुछ हमारे पास जो बाहर से आने वाले लेबर हैं, चाहे बिहार से, उत्तर प्रदेश से और नेपाल से, वो लोग नहीं आ पा रहे। उनका लेन देन होता था, सामग्री का लेन देन होता था, उनके लिए एक सेंटर बनाया गया जिससे वो अपनी मांग और अपना पैसे की देन लेन कर सकते हैं। क्योंकि अभी थोड़ा सा इधर कंचनपुर और नेपाल के बॉर्डर में कहीं कोविड फैला है, तो हमने ये बात रखी थी कि जो हमारे व्यवसायी हैं वो वहाँ जा कर के जो उनका देन लेन है वो कर लें और अपने कारोबार को भी करते रहें।
हालाँकि हिमाचल को केंद्र सरकार की ओर से नेपाल से मजदूर लाने की छूट मिली है। इसी तर्ज पर केंद्र और राज्य सरकार की मदद के बाद मजदूरों को उत्तराखंड लाया जाएगा और विकास के अधूरे कार्यों को पूरा कराया जाएगा। पंजाब केसरी टीवी के लिए अल्मोड़ा से निर्मल उप्रेती की रिपोर्ट।